गुड मॉर्निंग इस्टुडेंट्स मैं आपको पत्र के बारे में बता रही थी मैंने आपको बताया था पत्र दो प्रजार के होते हैं अपचारिक और अनपचारिक अनपचारिक पत्रों के बारे में बताया था जो हमारे सक्के संबंदियों को मित्रों को दोस्तों को लिख जा सकते अप्चारिक पत्रिक मुख्य रूप से तीन प्रकार के उते हैं इसमें पहले है प्रातना पत्र या आवेदन पत्र जो प्रधानाचार ये मुख अध्यापक को प्रातना पत्र लिखा जाता है नौकरी के लिए आवेदन पत्र लिखा जाता है दूसरा है शिकाईती बिन बिन सरकारी अर्ज सरकारी संस्थाओं को जो पत्र लिखे जाते हैं वो शिकारी की पत्र हैं और दूसरा संपादक के नाम भी हम क्या लिखते हैं शिकारी शिकारी पत्र लिखते हैं तीसे वेवसाइक पत्र जिसमें प्रातना पत्र आवेदन पत्र इस प्रकार के पत्रो प्रधानाचार का प्रधानाचार का अधिकारियों के सामे की कमी तथा उनकी योगता को भ्यान में रखकर संचीप्त होना चाहिए पत्र जो लिखा जाना चाहिए पत्र में सारी बातों को समाहित करना चाहिए ध्यान रखना चाहिए कि कोई तत छूटना चाहिए जो हम के लिए प्रमान भी संक्लक किये जाने चाहिए जो प्रमान है उन्हें भी लिखा जाना चाहिए जो से लगाना चाहिए शिकायती पत्रों में अपने आस पास के परिवेश में घटित होने वाली घटनाओं के संबंद में उच्छ अधिकारी को शिकायत की जाती हैं फिर इसमे के पत्र लिखे जाते हैं अनेक वेवसाई संस्थाइन भी एक दूसरे को इस तरह के पत्र लिखते हैं वेवसाई पत्रों में निम लिखे विशेशताइं होनी चाहिए वो इस पस्ट होना चाहिए छोटा होना चाहिए दूसरा उसमें सिस्टा चार होना चाहिए पूर्टा हो जो बात कही जाए साफ सुत्री धर्म से कही जानी चाहिए और वो प्रभाव उत्पादक करने वाला चाहिए जिसको हम पत्र लिखें उससे वो प्रभावी तो इस प्रकार का एक पत्र का मैं आपको उधारन दे रही हूं कि पेड़ पौधों के कटाओ को रोकने के लिए जिल अधिकारी को पत्र लिखें तो इसमें सबसे उपर आप अपना एड्रस लिखेंगे प्रन्तु आप परिक्षा भवन में बैठके पत्र कर रहे हैं तो इसके उपर आप लिखेंगे परिक्षा भवन सहरनपूर फिर शिरी युक्त जिला अधिकारी को लिखना है सहरनपूर उसके बाद आप लिखेंगे विशे, अनवचारिक पत्रों में विशे नहीं लिखा जाता, इसमें आप विशे लिखेंगे, पेड पौधों के कटाओं को रोकने हेतु, मतलब पेड पौधों के कटाओं को रोकने हेतु, उसके बाद लिखेंगे महदेया, यह पत्र, अब प्रतिनीदी के रूप में लिखना हूँ, मैं सभी निवासियों का अपने प्रतिनीदी कर रहा हूँ, उनकी तरफ से लिख रहा हूँ, हमारे इलाके में इन दिनों चारों और मकान बनने का काम शुरू हुआ है, बड़ी बड़ी कंपनियां और बिल्डर्स ने जमीने खरीद हुए हैं, पुराने विक्ष काते जा रहे हैं, अब दूसरी लैन में छोड़ के इस पैरा को यहां खतम दूसरे, भवन, इमारते, मकान, फ्लेट, आदी सभी आवशक हैं, किन्तु इन सभी का निर्मान हर्याली को बिना नस्ड किये भी किया जा सकता है, मुझे लगता है कि सरकारी तंत्र भी इन लोगों के साथ जुरे वे हैं, प्रशासन का तो यहां कर्तव होना चाहिए कि वे पेर पौदों को हानी नहीं पहुचाएं, पेर तो परियाबरन की सुरक्षा करते हैं, हमें इन से आक्सीजन मिलती है, तथा ये भूमी रक्षन को रोकते हैं, पेर प पौदों की अंदहदुन कटाई को रोका जास सके, उसके नीचे आप लिखेंगे सधन्याद, भवधिये, कह कह घय, उसके बाद दिनाक लिखेंगे, अपचारिक पत्रों में हम उपपर दिनाक डालते हैं डेट, पर अपचारिक पत्रों में हम नीचे दिनाक लिखेंगे, और इस तरह से आप अवचारिक पत्र लिखेंगे, कल मैं एक आज दो अजम धालन आपको बताऊंगी, आज ये आपके पत्रियां पे खतम हुआ.